अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका? होपफुली सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, अपने अपने घरों में मज़े में होंगे। और जी मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। And welcome back to my channel. और मैं बना रही थी GOLA KABAB के साथ gravy बना रही थी। आप इसे GOLA KABAB कढ़ाई भी कह सकते हैं, ठीक है। लेकिन कढ़ाई में प्याज नहीं होती है ना, लेकिन इसमें मैंने gravy के लिए प्याज यूज़ किए थे। अच्छा, ये मैंने GOLA KABAB किस तरीके से बनाए थे, ये आपने मैंने पूरे हफ्ते की जो मील प्रेप की थी ना, उसमें मैंने ये GOLA KABAB बना के रखे थे, फ्रीज़र में फ्रीज़ किए थे। किस क्या रेसिपी थी इसकी, तो उसके लिए मैं जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है मैंने बस जस्ट इसको निकाला था एक डेढ़ घंटे पहले और ये डिफ्रोज़ हो चुके थे और फिर मैंने इनको ऑयल में डालकर तो इनको फ्राई कर लिया था। पूरा कुक नहीं करना था, बस मैंने इनको कलर दिया है। और इसके अलावा ये है कि ये जो है अच्छे से जो है वो बाइंड हो गए थे। अब ये टूटेंगे नहीं किसी भी सूरत में, लेकिन ये इतने इंतहाई सॉफ्ट थे क्योंकि ज़ाहिर है इसमें जो है बहुत बहुत सारा तो नहीं था, लेकिन काफ़ी मिकदार में जो है इसमें रिवाज था। लेकिन ये देखें कहीं से भी नहीं टूटे, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। तो मैंने इसमें डाल दिया है स्मोक लगा दिया था मैंने थोड़ा सा कोयला रख के। और जी फिर मैंने इसके साथ इस gravy तैयार की थी, उसमें मैंने tez'paat ke patty और हरी elaichi इसमें डाली थी, ठीक है। और ये वही ऑयल है जो मैंने उसमें यूज़ किया था, कबाब को फ्राई किया था, ठीक है। और इसमें मैंने तकरीबन तीन मीडियम साइज़ के प्याज थे, उनको जो है मैंने आ, बिल्कुल फ़ाइन पेस्ट बना लिया था ग्राइंडर में डाल के, और मैंने यहाँ पर प्याज डाल दिए हैं। मीडियम साइज़ के प्याज थे, थोड़े छोटे ही थे, ठीक है। और जब मेरा प्याज अच्छे तरीके से आ, मतलब इसकी रो स्मेल चली गई, मतलब कच्चेपन की स्मेल ख़त्म हो गई, तो फिर मैंने इसमें तीन हार्ड जो मैंने <laughs> बना के रखे हैं, हार्ड कह रही हूँ, तीन टीस्पून के करीब जो है मैंने इसमें डाल दिए थे लहसुन अदरक का पेस्ट, सही है। वो फ्रीज़ थे तो फिर इसलिए इसको थोड़ा सा डाल के जो है मैंने पकाया था ताकि वो इसमें डिफ्रोज़ हो जाए। और फिर मैंने अच्छी सी स्मेल आने लग गई ना लहसुन अदरक की, तो फिर मैंने इसमें डाले हैं सूखे मसाले, वो सिंपल से रूटीन वाले हमारे मसाले कि जिसमें half teaspoon मैंने haldi का लिया है, दो टेबल स्पून मैंने pisi mircheं और दो टेबल स्पून ही मैंने इसमें डाला था pisa hua dhaniya। और namak आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा जैसे भी चाहें वैसे रख सकते हैं। एंड my favourite kuti हुई मिर्च है वो मैंने half teaspoon डाली थी बस। इसके अलावा जो है मैंने इसमें डाला है half teaspoon ही zira powder का, बस। इसके अलावा और कुछ भी मैंने इसमें स्पाइस यूज़ नहीं किया। हाँ, लास्ट में मैं इसमें डालने वाली हूँ garam masala का पाउडर, जब लास्ट में मैं dhaniya डालूँगी इंशाल्लाह।
सही है। तो फिर यहाँ पर ये मसाला अच्छी तरीके से प्रेप हो गया था, ठीक है। इसके बाद जो है मेरे पास timatar ka pest रखा हुआ था तो मैंने इसको भी यूज़ कर लिया क्योंकि मुझे इसको ख़त्म करना था, वरना मैंने सिर्फ इसमें dahi डालनी थी। तो अगर आपके पास है तो डाल दें, वरना स्किप कर दें। dahi लेकिन लाजमी शर्त है, डालिएगा। इसको मैंने डाल के थोड़ा सा पकाया और then इसके बाद अब मैं यहाँ पे dahi के शामिल कर रही हूँ। तकरीबन तीन बड़े चम्मच मैंने dahi के यूज़ करे थे इसमें, ठीक है। और जी इसके बाद जो है मैं इसको अच्छी तरीके से, बस मसाले को ना बहुत अच्छी तरीके से आपने भूनना है ताकि जो है ना वो एक यकजान फॉर्म में आ जाए, ठीक है। यहाँ पर देखें oil ऊपर आ गया, oil सेपरेट हो गया मेरा dahi डालने के बाद भी। फिर मैंने इसमें डाले हैं अपने कबाब जो मैंने फ्राई किए थे, शैलो फ्राई। बहुत अच्छा सा मसाला बन गया था माशाल्लाह से और टेस्टफुल भी बहुत था, ठीक है। तो ये तकरीबन पंद्रह सोलह कबाब बने थे और ये मैंने इसमें डाल दिए हैं। और जी इसके बाद जो है मैं इसमें जो है वो पानी डालूँगी और इसको अब गलने के लिए, क्योंकि कबाब गले हुए नहीं हैं, मतलब कि पके हुए नहीं हैं, तो फिर इसको जो है मैं इसमें पानी डाल के तो इसको पकने के लिए रखूँगी। यहाँ तक कि ये मैंने फिर चेक किया था तो बिल्कुल अच्छी तरीके से टेंडर हो चुके थे। तो फिर मैंने इसमें जो है फिर डाला था fresh cream के तकरीबन तीन या चार बड़े चम्मच। और उसकी वीडियो पता नहीं किधर इधर उधर हो गई क्योंकि ये जो है ना मेरे फ़ोन की वीडियो नहीं थी, ये मेरी सिस्टर आई हुई थी तो मैंने उसके फ़ोन से, मेरे फ़ोन जो है वो चार्ज पे था तो उसमें चार्जिंग नहीं थी, तो फिर मैंने जो है अपने सिस्टर से लिया था कि मुझे जो है वो वीडियो बनानी है। उसने कहा ले लें आप ही। मैंने फिर उससे वीडियो बनाई और जी उसमें ये लाइटिंग का प्रॉब्लम हो रहा था, हालांकि बिल्कुल रेड कलर का था लेकिन इसकी लाइटिंग पता ही नहीं चल रही थी कहाँ है कहाँ <laughs> नहीं है। सॉरी उसके लिए, नेक्स्ट टाइम मैं अपने फ़ोन से ही बनाऊँगी। उसका फ़ोन से मुझे बस, बस चलो बन गई, अगर नहीं उसका अवेलेबल होता तो मैं बनवा बना भी नहीं सकती थी। ये थी इसकी फ़ाइनल लुक, बहुत ही मज़ेदार hara dhaniya। और मैंने half teaspoon इसमें जो है वो garam masala powder का भी शामिल किया था, जो कि रिकॉर्ड ही नहीं हुआ, पता नहीं किधर चले गया, तो उसके लिए सॉरी। और इसमें मैंने क्रीम और hara dhaniya और इसके अलावा जो है लास्ट में मैंने गरम मसाले का पाउडर डाला था। इसके बाद आ जाएँ जो सेकंड रेसिपी की तरफ। और ये मेरी सिस्टर आई थी ना, तो मैंने जो है क्या नाम है ये नाश्ते में ही मैंने बनाई थी उन लोगों के लिए। और इसमें मैंने क्या लिया, two two three tablespoon oil लिया था और उसमें तकरीबन दो तीन lahsan के jawe थे वो ग्रेट करके डाले थे। और अगेन मैंने इसमें डाला था timatar ka pest। और ये मेरे पास पेस्ट पड़ा हुआ था ना, तो इसलिए जो है मैंने जो है ये macaroni बनाई थी, क्योंकि ये वाली जो macaroni होती है ना उसमें मुझे timatar का जो pest होता है ना वो बहुत सारा इसमें चाहिए होता है। बहुत अच्छी बनती है, बहुत ही नाइस फ्लेवर होता है, ऐसा नहीं होता कि टू मच खट्टा हो रहा है, नहीं, बहुत ही अच्छे जायके वाली। अगर आपने कभी भी नहीं बनाई ना तो बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वन पॉट मैंने अलग से नहीं उबाली थी और मैंने इसी में डालकर जो है macaroni जो है पकाई थी। इसमें मैंने तकरीबन एक shimla mirch भी थी दरमियानी साइज़ की, वो मैंने इसमें कट करके डाली थी, और हरा piyaz था तो वो भी मैंने इसमें कट करके डाला था। इसके अलावा जो है मैंने इसमें namak, ब्लैक पेपर, कुटी हुई मिर्चें और इसके अलावा जो है मैंने इसके अंदर डाला था टमाटर सॉरी टमाटो केचप। टमाटो केचप के भी 2-3 टेबल स्पून मैंने इसमें डाल दिए थे। मुझे बहुत अच्छा लगता है मैक्रोनी पास्ता में टमाटो केचप। वैसे मुझे पसंद नहीं है, लेकिन इस इसमें जो है मैक्रोनी वगैरह में जो है ना बहुत ही अच्छा जो है इसका टेस्ट आता है टमाटो केचप का। तो अगर तो आपके पास भी टमाटर पड़े हैं ना तो ये फटाफट बनाएं और आप इंजॉय करें, देखिएगा ज़रूर आपको पसंद आएंगे ये टमाटर वाली मैक्रोनी, बहुत ही अच्छी बनती है, ज़बरदस्त जायका होता है माशाल्लाह से। ठीक है, तो फिर मैंने इसमें डाल दिए थे मैक्रोनी। मैक्रोनी तकरीबन एक डेढ़ कप था मेरे पास, तो मैंने पूरा ही डाल दी थी।
और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो आपको मिल जाए।
अब मैं इसमें पानी डाल दूँगी और पानी आपने इतना डालना है कि मैक्रोनी जो है वो गल जाए और पानी जो है वो तमाम वेपोरेट हो जाए, यानी तमाम पानी सूख जाए। और अगर तो आपको थोड़ा सा आ, मतलब पानी वाले भी चाहिए तो आप वैसे भी रख सकते हैं, उसका भी अच्छा फ्लेवर आता है। फिर आप उसमें जो है आ, ऐसा सूपी टाइप बना के भी पी सकते हैं। लेकिन मुझे तो पर्सनली मैक्रोनी जो है वो तमाम जो है वो एक एक अलग अलग ही पसंद है, मतलब उसमें मॉइस्चर नहीं हो। अच्छा देखिए, मैंने यहाँ पे खोल के देखा था ना फिर, तो इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर था, तो फिर मतलब थोड़ा सा पानी बाकी था, तो फिर मैंने इसको आंच तेज़ करके जो है वो तमाम पानी सुखा दिया था और यहाँ पर ये रेडी हो चुकी थी और बहुत ही मज़ेदार बनी थी, ज़रूर ट्राई कीजिए।
और अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे बर वक्त। और जी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।